हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग Jharkhand history देखेंगे। तो Jharkhand history के अंतर्गत आज का टॉपिक है झारखंड के क्षेत्रीय राजवंश। तो झारखंड के क्षेत्रीय राजवंश एक ऐसा टॉपिक है जिस टॉपिक से जेपीएससी और जेएसएससी के एग्जाम में कई सारे सवाल पूछे गए हैं और भविष्य में होने वाले एग्जाम में कई सवाल पूछे जाने की प्रबल संभावना है। तो देखते हैं झारखंड के क्षेत्रीय राजवंश। तो झारखंड में अनेक क्षेत्रीय राजवंश है, उनमें से एक एक करके सब के बारे में मिक्सिंग सवाल देखेंगे। तो पहला सवाल है, किस जनजाति के लोगों द्वारा सबसे पहले झारखंड राज्य निर्माण की प्रक्रिया शुरू की गई? तो झारखंड राज्य निर्माण की प्रक्रिया सबसे पहले किस जनजाति के द्वारा शुरू किया गया था? तो वह जनजाति है मुंडा जनजाति। और झारखंड में भी मान्यता प्राप्त जनजाति की संख्या कितनी है? बत्तीस। तो मुंडा जनजाति के कौन व्यक्ति था जिन्होंने सबसे पहले झारखंड राज्य निर्माण की प्रक्रिया शुरू की थी? तो झारखंड राज्य निर्माण की प्रक्रिया सबसे पहले मुंडा जनजातियों ने शुरू की था। लेकिन मुंडा जनजाति का वह व्यक्ति कौन था? तो वह व्यक्ति जो था रिसा मुंडा। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। इसको बहुत से जगह आपको रीता मुंडा भी देखने को मिलेगा। तो रिसा या रीता मुंडा मुंडा जनजाति का वह पहला व्यक्ति था जिन्होंने मुंडा राज्य निर्माण की प्रक्रिया शुरू की थी। और रिसा मुंडा ने अपने <clears throat> राज का शासक किसको बनाया था? तो रिसा मुंडा ने अपने नवस्थापित राज का शासक जो है किसको नियुक्त किया था? सुतिया पाहन को। किसको? सुतिया पाहन को। अगला देखते हैं, सुतिया पाहन ने अपने नवस्थापित राज का नाम क्या रखा? तो सुतिया पाहन ने अपने नवस्थापित राज का नाम क्या रखा था? सुतिया नागखंड। और सुतिया नागखंड जो है टोटल सात गढ़ और इक्कीस परगना में विभाजित था। कितना? सात गढ़ और इक्कीस परगना में। सात गढ़ कौन कौन था? एक था लोहागढ़, हजारीबाग, पालूनगढ़, मानगढ़, सिंहगढ़, केसलगढ़ और सरगुजगढ़। तो सात गढ़ और इक्कीस परगना में सुतिया नागखंड विभाजित था। अगला है, सुतिया नागखंड का प्रथम राजा कौन था? तो सुतिया नागखंड का प्रथम राजा कौन था? तो प्रथम राजा जो था सुतिया नागखंड का प्रथम राजा रिसा मुंडा या रीता मुंडा, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। और आखिरी राजा कौन था? मदरा मुंडा जो था आखिरी राजा था। मदरा मुंडा आखिरी राजा था। और सुतिया नागखंड की राजधानी कहाँ पे था? सुतिया में जो था इसकी राजधानी था, ये भी माइंड में रखिएगा। और नागवंश द्वारा इस राजवंश के शासकों को हटा के नागवंश के शासक स्थापित किया गया था। तो ना इसको किस राज, राजवंश ने हटाया था? मुंडा राजवंश को नागवंश के द्वारा। अगला है, नागवंश राज की स्थापना किसने की थी? तो नागवंश राज की स्थापना किसने किया था? यहाँ पे चार ऑप्शन है, तो आंसर क्या होगा? तो नागवंश के संस्थापक जो थे फनी मुकुट राय थे। तो फनी मुकुट राय को नागवंश का संस्थापक माना जाता है। कब किया था नागवंश की स्थापना? दसवीं सदी में नागवंश की संस्था स्थापना माना जाता है। और नागवंश नागवंश राज में टोटल कितने परगना थे? छियासठ परगना में मुकुट फनी फनी मुकुट राय ने अपने राज को छियासठ परगना में विभाजित किया था। इनमें से बाईस जो थे बाईस घटवारी थे, अठारह जो थे खुखरागढ़ था, अठारह खुखरागढ़, अठारह था दोईसागढ़ और और आठ जो था जर्चीगढ़। टोटल छियासठ परगना में विभागित विभक्त था। अगला है प्रथम नागवंशी राजा कौन थे? तो प्रथम नागवंशी राजा जो था वह था फनी मुकुट राय। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। फनी मुकुट राय ने पंचायत राज की सहायता से किस राज्य को पराजित करने में सफलता प्राप्त की? तो फनी मुकुट राय ने पंचायत राज की सहायता से किसको हराया था? क्योंझर नरेश को हराया था। किसको? क्योंझर राज को हराया था। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। और फनी मुकुट राय ने अपना विवाह संबंध कहाँ स्थापित किया था? पंचायत में। तो विवाह संबंध इसका कहाँ हुआ था? पंचायत में इसका ससुराल था, ये भी माइंड में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नागवंशी शासक फनी मुकुट राय की राजधानी थी। तो नागवंशी शासक फनी मुकुट राय की राजधानी कहाँ था? इसकी राजधानी जो था सुतियाम्बे था और उसने अपने राज्य में गैर आदिवासियों को बसाया था। इनके अगला है जे इतिहासकार जे रीड के अनुसार नागवंशी राज की स्थापना कब की गई थी? तो नागवंशी राज की स्थापना जो है दसवीं शताब्दी में की गई थी। ऑप्शन सी सही है। नागवंशी शासक फनी मुकुट राय का राज कितने परगनों में विभाजित था? तो बता चुके हैं छियासठ परगना विभाजित था। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस राजा को नागवंश का आदि पुरुष कहा जाता है? तो नागवंश का आदि पुरुष किसको कहा जाता है? तो नागवंश का आदि पुरुष जो है फनी मुकुट राय को कहा जाता है। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। फनी मुकुट राय का विवाह निम्न में से किस राजघराने की राजकुमारी से हुआ था? तो फनी मुकुट राय का विवाह जो है पंचेत राजकुमारी की से हुआ था, पंचेत राजघराने में हुआ था। और पंचेत राज, राज की सहायता से ही उन्होंने क्योंझर नरेश को पराजित किया था। पंचेत राज अवस्थित है, तो पंचेत राज कहाँ पे स्थित है? पंचेत राज जो है नागवंश के नागवंशी राज के पूर्व में स्थित है। तो पंचेत राज नागवंशी राज के पूर्व में, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला है क्योंझर राज क्या किधर है? तो नागवंश के पूर्व में जो है पंचेत राज है और दक्षिण में जो है क्योंझर राज्य है।
नागवंश के नागवंशी राज के दक्षिण में क्योंझर राज है। तो निम्न में से कौन नागवंशी शासक फनी मुकुट राय का दीवान था? <clears throat> फनी मुकुट राय का दीवान कौन था? पांडे भवराय श्रीवास्तव। तो पांडे भवराय श्रीवास्तव जो है फनी मुकुट राय का दीवान था। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। और फनी मुकुट राय ने राजधानी सुतियांबे में एक सूर्य मंदिर का भी निर्माण करवाया था। तो सुतियांबे में सूर्य मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? फनी मुकुट राय ने। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस नागवंशी शासक ने अपने राज्य में गैर आदिवासी को आश्रय प्रदान किया था? तो अपने राज्य में गैर आदिवासी को आश्रय प्रदान करने वाले नागवंशी शासक जो थे फनी मुकुट राय, ऑप्शन ए सही हो जाएंगे। और फनी मुकुट राय के राय को हत्या किसने किया था? तो नागवंशी शासक फनी मुकुट राय की हत्या किसने की? तो फनी मुकुट राय की हत्या जो है <clears throat> फनी मुकुट राय की हत्या जो है बागदेव सिंह ने किया था। किसने? बागदेव सिंह ने। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से किसके शासनकाल में पलामू किला का निर्माण किया गया था? तो पलामू किले का निर्माण किसके शासनकाल में किया गया था? प्रताप राय। तो प्रताप राय के शासनकाल में पलामू किले का निर्माण किया गया था। और प्रताप राय जो थे नागवंश के चौथे शासक थे, ये भी माइंड में रखिएगा। और प्रताप राय ने अपनी राजधानी कहाँ बनाया था? चुटिया में। अगला है, प्रताप राय ने अपनी राजधानी को सुतियामे से किस स्थान पर स्थानांतरित कर दिया था? तो प्रताप राय ने अपनी राजधानी को सुतियामे से कहाँ ले गया था? चुटिया। और चुटिया कहाँ पे है? किस नदी के किनारे? सोनरेखा नदी के किनारे, यह भी माइंड में रखिएगा। अगला है, निम्न में से किस नागवंशी राजा ने सबसे पहले कर्ण की उपाधि धारण की? तो सबसे पहले कर्ण की उपाधि किस नागवंशी राजा ने धारण किया था? भीमकर्ण। तो भीमकर्ण ने अपनी उपाधि कर्ण धारण किया था। यह कर्ण, अगला सवाल इसी से रिलेटेड है। तो नागवंशी राजाओं द्वारा धारित कर्ण की उपाधि किस ना, किस राजवंश से प्रभावित था? तो कौन से राजवंश से प्रभावित था जो जिसकी प्रेरणा से अपनी उपाधि को राय के स्थान पर कर्ण धारण किया था? तो वे थे कलचुरी राजवंश की उपाधि से प्रेरित थे वे। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन के बढ़ते हैं, बारवा की लड़ाई में सरगुजा के रक्सेर राजा को किसने पराजित किया था? तो बारवा की लड़ाई में सरगुजा के रक्सेर राजा को किसने पराजित किया था? तो वह थे भीमकर्ण। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। और रक्सेर राजा उस समय कौन थे, कौन वंश से संबंधित थे?
है वंशी वंश रक्सेल राजा। अगला है, बारवा की लड़ाई में विजय के उपरांत भीमकर्ण ने बारवा के साथ पलामू के किस क्षेत्र पर अधिकार कर लिया? तो बारवा और पलामू के किस क्षेत्र पर अधिकार किया था? टोरी क्षेत्र पर। और साथ ही वहां से उसे एक वासुदेव की मूर्ति भी प्राप्त हुई थी। अगला है, निम्नलिखित में से किस नागवंशी शासक ने भीम सागर का निर्माण करवाया था? तो भीमकर्ण ने भीम सागर का निर्माण करवाया था। तो भीम सागर से तीन सवाल भी भी आए रहता है। तो कौन से नागवंशी शासक ने अपनी उपाधि कर्ण जोड़ा था? भीम कर्ण ने जोड़ा था। उन्होंने भीम सागर का निर्माण करवाया था और उन्हें बारवा की लड़ाई में हेवंशी रक्सेल राजा को हराकर टोरी और पलामू बारवा पर अधिकार कर लिया था। भीम सागर का निर्माण भीमकर्ण ने करवाया था। अगला है, बारवा की लड़ाई में भीमकर्ण को निम्न में से किस देवी देवता की एक मूर्ति प्राप्त हुई थी? तो कौन से देवी या देवता की मूर्ति मिली थी? वासुदेव की मूर्ति मिली थी। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस नागवंशी शासक ने खुखरा को अपनी राजधानी बनाया? तो खुखरा को उस राजधानी किसने बनाया था? तो भीमकर्ण ने। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। और कहां से लाया था? तो चुटिया से अपनी राजधानी खुखरा ले जाने वाले नागवंशी शासक भीमकर्ण थे। और चुटिया से राजधानी स्थानांतरित किए जाने का मुख्य कारण क्या था? तो मुख्य कारण सुनिए, तो चुटिया जो था मुस्लिम आक्रमणकारियों के मार्ग में पड़ता था और चुटिया बंगाल पर आक्रमण करने वाले तुर्कों के मार्ग के निकट था। इसलिए मुस्लिम आक्रमण आक्रमणकारियों से बचने के लिए भीमकर्ण ने चुटिया से खुखरा अपनी राजधानी ले गया। कहां पे ले गया? खुखरा। अगला है, निम्नलिखित में से किस किसके आक्रमण से बचने हेतु भीमकर्ण ने अपनी राजधानी को खुखरा स्थानांतरित किया था? तो मुस्लिम आक्रमणकारियों से बचने के लिए। ऑप्शन बी सही है। इनमें से कौन सा नागवंशी राजा लोधी वंश के समकालीन था? तो लोधी वंश के समकालीन कौन सा नागवंशी राजा था? अगला इसका सही आंसर हो जाएगा प्रताप कर्ण, छत्रकर्ण और विराट कर्ण। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नागवंशी शासक प्रताप कर्ण के समय राज किसके विद्रोह से त्रस्त था? तो नागवंशी शासक प्रताप कर्ण के समय राज किसके विद्रोह से प्रभावित था? घटवार विद्रोह। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला है, इनमें से कहां के राजा ने खुखरागढ़ की घेराबंदी करके प्रताप कर्ण को किले में बंदी बना दिया था? तो प्रताप कर्ण को खुखरागढ़ की घेराबंदी करके किले में बंदी कहां के राजा ने बनाया था? तमाड़ के राजा ने। अब इकतीसवां सवाल है, तमाड़ के राजा की बंदी से मुक्त होने के होने में प्रताप कर्ण की मदद किसने की थी? जब तमाड़ के राजा ने प्रताप कर्ण को खुखरागढ़ की घेराबंदी करके बंदी बना लिया था, तो तो प्रताप कर्ण की सहायता किसने किया था? बागदेव ने। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। तो खरवार राजा ने प्रताप कर्ण को मुक्त कराने के दौरान तमाड़ के राजा को पराजित किया था। इसके परिणाम स्वरूप बागदेव को कौन सा क्षेत्र पुरस्कार मिला? तो बचाने के एवज में बागदेव को पुरस्कार स्वरूप कौन सा क्षेत्र मिला था? करणपुरा क्षेत्र। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नागवंशी राजा छत्रकर्ण के शासन काल में कोरांबे में किस भगवान की मूर्ति स्थापित की गई थी? तो कोरांबे में छत्र कर्ण के समय भगवान विष्णु की मूर्ति स्थापित किया गया था। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। इसी मूर्ति के प्रभाव से चैतन्य महाप्रभु जो था सोलहवीं सदी में मथुरा जाने के क्रम में कुछ दिन पंचपरगना क्षेत्र में रुका था। तो मथुरा जाने के क्षेत्र क्रम में चैतन्य महाप्रभु पंचपरगना क्षेत्र में कुछ दिनों तक रुका था और वहां रुक के उन्होंने किस मत का प्रचार किया था? तो चैतन्य महाप्रभु ने झारखंड में निम्न में से किस मत का प्रचार किया था? वैष्णव मत का। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। और यह जानकारी किससे मिलती है? तो एक ग्रंथ है चैतन्य चरितामृत, इसी में इसी से इस बात की जानकारी मिलता है कि वे पंचपरगना क्षेत्र में कुछ दिन रुके थे। पैंतीसवां है, रामशाह निम्न में से किसके समकालीन था? तो रामशाह जो है किसके समकालीन थे? बहादुर शाह प्रथम। ऑप्शन सी सही है। नागवंशी शासक अदुनाथ शाह ने निम्न में से किसके समकालीन थे? अदुनाथ शाह जो थे फर्रुख सियर के समकालीन था। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। और अदुनाथ सिंह ने अपनी राजधानी कहाँ बनाया था? पालकोट। एक बार नागवंशी राज की राजधानी एक बार रिवाइज कर लीजिए, उससे राजधानी से काफी सवाल बनते हैं और एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। पहली राजधानी क्या था? सुतियांबे। किसके द्वारा बनाया गया था? तो फनी मुकुट राय के द्वारा बनाया गया था सुतियांबे को राजधानी, नागवंश की पहली राजधानी सुतियांबे। इसके बाद कहाँ बनाया गया? चुटिया। चुटिया को राजधानी किसने बनाया था? प्रताप राय के द्वारा बनाया गया था चुटिया को राजधानी। इसके बाद है खुखरा। खुखरा को किसने बनाया था? तो खुखरा को राजधानी नागवंश की बनाया था भीमकर्ण ने। नेक्स्ट है दोईसा। दोईसा को राजधानी किसने बनाया था? दुर्जन शाह के द्वारा बनाया गया था। पालकोट को किसके द्वारा बनाया गया था राजधानी? अदुनाथ शाह के द्वारा। एक है पालकोट भौरा। पालकोट भौरा को किसके द्वारा बनाया गया था? जगन्नाथ शाह देव, जगन्नाथ शाह के द्वारा पालकोट भौरा। और एक है रातूगढ़, आखिरी है रातूगढ़। रातूगढ़ को राजधानी किसने बनाया था?
प्रताप उदय उदयनाथ सहदेव। तो नागवंश की पहली राजधानी सुतियांबे और आखिरी रातूगढ़। अगला सवाल सैंतीसवां देखते हैं। निम्न में से किस मुगल सूबेदार द्वारा आक्रमण करने के बाद अदुनाथ शाह से एक लाख रुपये मालगुजारी देना स्वीकार किया था? सर बुलंद खान हो जाएगा इसका ऑप्शन सी। अगला है, सर बुलंद खां के आक्रमण के बाद अपने राज को सुरक्षित रखने हेतु अदुनाथ शाह ने अपनी राजधानी कहाँ स्थानांतरित किया था? तो अदुनाथ शाह ने अपनी राजधानी कहाँ ले गया? उसके बाद उन्होंने अपनी राजधानी पालकोट ले गया। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नागवंशी शासक उदयनाथ शाह निम्न में से किसके माध्यम से मुगल सूबेदार अलीवर्दी खां को मालगुजारी का भुगतान करते थे? तो अलीवर्दी खां को मालगुजारी का भुगतान उदय शाह उदयनाथ शाह के द्वारा किसके द्वारा किया जाता था? विष्णु सिंह। ऑप्शन ए सही है। श्याम सुंदर शाह के शासन के दौरान मराठा योद्धा भास्कर राव पंडित ने झारखंड के रास्ते कहां आक्रमण किया था? तो भास्कर राव पंडित ने झारखंड के रास्ते कहां पे आक्रमण किया था? बंगाल पर। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। जब मराठा योद्धा भास्कर राव पंडित ने झारखंड से होकर बंगाल पर आक्रमण किया तब बंगाल का सूबेदार कौन था? तो उसमें बंगाल के सूबेदार जो थे अलीवर्दी खां थे। अगले सवाल के बढ़ते हैं। भास्कर राव पंडित झारखंड भास्कर राव पंडित ने किस वर्ष झारखंड के रास्ते से होकर बंगाल पर आक्रमण किया था? तो किस वर्ष किया था? तो बंगाल पर आक्रमण भास्कर राव पंडित द्वारा सत्रह सौ बयालीस ईस्वी में किया गया था। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। रघुजी भोसले ने किस वर्ष बंगाल पर आक्रमण किया जिसकी शिकायत अलीवर्दी खान ने मराठा पेशवा बालाजी राव से की थी? तो रघु रघुजी भोसले ने अलीवर्दी खां पर कब आक्रमण किया था? सोलह सौ सत्रह सौ तैंतालीस में, सत्रह तैंतालीस में। ऑप्शन डी सही है। पेशवा बालाजी राव निम्न में से झारखंड के किस स्थान से होकर बंगाल गए थे? तो पेशवा बालाजी राव कौन से स्थान होते हुए बंगाल गए थे? तो वे राजमहल होते हुए बंगाल गए थे। तो राजमहल होते हुए बंगाल गए थे, लेकिन अगला सवाल इसका उल्टा है। बंगाल पर आक्रमण करने के बाद रघुजी भोसले निम्न में से झारखंड के किस क्षेत्र से होकर अपने राज्य वापस लौट गए थे? तो रघुजी भोसले ने तेरह सौ तैंतालीस में बंगाल पर आक्रमण किए और किस रास्ते से लौटे थे? मानभूम क्षेत्र से। ऑप्शन बी सही है। निम्न में से किस नागवंशी शासक के समय जमींदारी प्रथा का उन्मूलन कर दिया गया था? तो जमींदारी प्रथा का उन्मूलन कौन से नागवंशी शासक के समय किया गया था? शरणनाथ शाह। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। निम्न में से किसने अपनी राजधानी को दोईसागढ़ से सतरंजी सोनरेखा नदी के किनारे स्थानांतरित किया था? तो सतरंजी को राजधानी किसने बनाया था? एनीनाथ शाह। ऑप्शन सी सही हो जाएगा।
निम्न में से किस शासक ने हटिया बाजार को बसाया था? तो हटिया बाजार को किस शासक ने बसाया था? वह शासक जो है एनी शाह, एनीनाथ शाह है। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नागवंश की राजधानी और उसके संस्थापक के संदर्भ में कौन सा मिलान गलत है? या चार दिया गया है। एक है सुतिया में फनी मुकुट राय, बिल्कुल सही है। दोसा दुर्जन शाह, पालकोट यदुनाथ शाह, रातूगढ़ जो है शरणनाथ शाह नहीं होके किसके द्वारा किया गया है रातूगढ़ को? प्रताप उदयनाथ शाहदेव, उदय उदयनाथ शाहदेव के द्वारा रातूगढ़ बसाया गया था। तो गलत कौन था? ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अब रामगढ़ राज की अंतिम राजधानी कहाँ थी? तो रामगढ़ राज की अंतिम राजधानी कहाँ थी? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो रामगढ़ राज की अंतिम राजधानी जो थी पद्मा थी। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। तो रामगढ़ राज की अंतिम राजधानी पद्मा थी। अगला सवाल देखते हैं, रामगढ़ राज की राजधानी और उसके संस्थापक के संबंध में कौन सा मिलान गलत है? तो यहाँ चार दिया गया है, रामगढ़ राज की राजधानी और उसके राजा के बारे में बताया गया है, कौन सा मिलान गलत है? तो सिसिया जो थी रामगढ़ राज की प्रथम राजधानी थी और सिसिया को राजधानी किसने बनाया था? बागदेव सिंह, बिल्कुल सही है। बादाम को राजधानी किसने बनाया था? तो हेमंत सिंह ने। और इचा को राजधानी किसने बनाया था? तो इचा को राजधानी तेज सिंह ने बनाया था। और दल पद्मा को दल, दलेल सिंह ने अपनी राजधानी नहीं बनाया था। तो दलेल सिंह ने अपनी राजधानी का शासन कहां से किया था? तो दलेल सिंह ने अपनी राजधानी का शासन रामगढ़ से किया था। और रामगढ़ राज के आखिरी आखिरी राजा कौन थे? कामाख्या नारायण सिंह। और और आखिरी राजधानी कहाँ थी? पद्मा। ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा, गलत मिलान वाला। अगला है दल दलेल सिंह के शासनकाल में रामगढ़ राज की राजधानी थी। तो दलेल सिंह के शासनकाल में रामगढ़ राज की राजधानी जो है कहाँ थी? रामगढ़ थी। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। तो रामगढ़ राज को कब समाप्त किया गया था? तो रामगढ़ राज को छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचपन को बिहार भूमि सुधार अधिनियम की धारा तीन के अंतर्गत समाप्त किया गया था। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला है, निम्न में से कौन सा चेरोवंशी राजा बहादुर शाह, जहांदार शाह और फर्रुख सियर के समकालीन था? तो बहादुर शाह, जहांदार शाह और फर्रुख सियर के समकालीन कौन कौन सा चेरोवंशी राजा था?
तो इसका सही आंसर हो जाएगा सहबल राय। तो इसमें कोई नहीं है, तीन चारों गलत है, सहबल राय इसका सही आंसर है। अगला है, निम्न में से साहेब राय का उत्तराधिकारी कौन था? तो साहेब राय का उत्तराधिकारी कौन था? तो आंसर क्या होगा? तो साहेब राय का उत्तराधिकारी जो था, तो साहेब राय के उत्तराधिकारी जो थे उनका नाम था रंजीत राय। तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा, रंजीत राय। और साहेब राय का शासनकाल कितना था? तो साहेब राय का शासनकाल सोलह सौ संतानवे से लेके सत्रह सौ सोलह तक था। जब साहेब राय की मृत्यु हुई तो रंजीत राय शासक बना था। और सहबल राय का शासनकाल कितना था? सहबल राय का शासनकाल जो था सोलह सौ बारह से लेके सत्ताईस तक, सोलह सौ सत्ताईस तक था। अगला है, रंजीत राय के शासनकाल में बिहार का कौन सा मुगल सूबेदार पलामू आया था? तो रंजीत राय के शासनकाल में बिहार का कौन सा मुगल सूबेदार पलामू आया था? तो वह मुगल सूबेदार जो थे सर बुलंद खां। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। और रंजीत राय का शासनकाल सत्रह सौ सोलह से लेके, इसका शासनकाल कितना था रंजीत राय का? सत्रह सौ सोलह से लेके सत्रह सौ बाईस तक, ये भी माइंड में रखिएगा। रंजीत राय ने मुगल सूबेदार सर बुलंद खां से निम्न में से किस क्षेत्र पर कब्जा कर लिया था? तो सर बुलंद खां से कौन सा क्षेत्र पर कब्जा किया था रंजीत राय ने? वह क्षेत्र जो थे राजमहल क्षेत्र था। ऑप्शन बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्सेलों के शासन के समय पलामू में किस जनजाति की संख्या सर्वाधिक थी? जब रक्सेल शासन कर रहे थे उस समय पलामू में सर्वाधिक संख्या किस जाति की थी? खरवार जाति की। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। उनसठ है, निम्न में से किस वंश के वंश ने रक्सेलों को अपदस्थ किया था? तो रक्सेलों को किसने हटाया था? तो रक्सेलों को जो चेरों के द्वारा हटा के शासन स्थापित किया गया था, तो चेर वंश ने रक्सेलों को हटा दिया गया था। रक्सेलों के पलामू में शासन के समय खरवार जनजाति के शासक कौन थे? जब रक्सेल शासन कर रहे थे उस समय पलामू में खरवार जनजाति के शासक कौन थे? प्रताप धवल। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। और रक्सेल रक्सेल अपने आप को क्या कहते थे? रक्सेल जो थे अपने आप को राजपूत मानते थे। क्यों? वे राज राजपूताना से रोहतासगढ़ होते हुए पलामू पहुंचे थे और वे दो दल में विभक्त हुए थे। कौन कौन दल में? एक एक हरिहरगंज और महाराजगंज होते हुए देवगन में बसे और दूसरा था चतरा पांकी होते हुए कुंडेलवा में बसे। तो देवगन और कुंडेलवा रक्सेलों की दो शाखा थी, देवगन और कुंडेलवा। अगला है, चेरो वंश की स्थापना किसने की थी? तो चेरो वंश की स्थापना जो है किसने किया था? भागवत राय। सो रंजीत राय नहीं, भागवत राय। चेरो वंश की स्थापना किसने? भागवत राय, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। चेरो वंश की स्थापना कब की गई थी? तो चेरो वंश की स्थापना के संबंध में कुछ विवाद है, लेकिन आपको रेफरेंस के साथ बताते हैं। तो अधिकांश इतिहासकारों ने चेरो वंश की स्थापना जो है पंद्रह सौ बहत्तर मानी है। कब? पंद्रह सौ बहत्तर। लेकिन एक, एक इतिहासकार हैं, इसका नाम क्या है? वीरोत्तम। एक इतिहासकार है वीरोत्तम, इनकी पुस्तक है the Nagvanshi and the Cheros. The Nagvanshi and the Cheros, इसके अनुसार नागवंश की स्थापना का वर्ष माना जाता है पंद्रह सौ पैंतीस के आसपास, लेकिन अधिकांश इतिहासकारों के अनुसार मान्य जो है पंद्रह सौ बहत्तर। तो वीरोत्तम की पुस्तक के अनुसार उन्नीस सौ पैंतीस में एक चेरो राजा थे महारत चेरो, इस उन्होंने चेरो साम्राज्य की स्थापना की नींव डाली थी, लेकिन पंद्रह सौ पैंतीस में नींव डाली किया था, लेकिन इसका वास्तविक संस्थापक जो है भागवत राय उन्नीस पंद्रह सौ बहत्तर माना जाता है, ऑप्शन डी। या तो आपसे ऐसे भी पूछा जाएगा चेरो वंश की स्थापना कब हुई थी? सोलहवीं सदी में, ऐसे भी सवाल रह सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किसने रंजीत राय की हत्या करके पलामू राज पर कब्जा किया था? तो रंजीत राय की हत्या करके पलामू राय पर कब पलामू राज पर कब्जा किसने किया था? <clears throat> जय कृष्ण राय। तो जय कृष्ण राय ने रंजीत राय की हत्या कर दी, उसके बाद पलामू राज पर कब्जा किया था। और जय कृष्ण राय का शासनकाल कब था? <clears throat> सत्रह सौ बाईस से लेके सत्रह सौ सत्तर तक। अगला है, बिहार के किस सूबेदार ने सत्रह सौ तीस ईस्वी में पलामू के चेरो राजा जय कृष्ण राय से कर वसूल किया था? तो जय कृष्ण राय से सत्रह सौ तीस में किसने कर वसूला था? फखरुद्दौला, ऑप्शन डी सही है। और चेरो वंश के एक शासक छूट गए हैं जिसका नाम है मेदिनी राय। तो मेदिनी राय काफी प्रमुख शासक थे चेरो वंश के, इसके बारे में भी देख लीजिए। मेदिनी राय, इनका शासनकाल कब था, कब से था? सोलह सौ अंठावन से लेके सोलह सौ चौहत्तर इनका शासनकाल था। काफी महत्वपूर्ण शासक था। तो चेर वंश के सबसे प्रतापी शासक थे और मेदिनी राय के शासनकाल को चेरो वंश का स्वर्ण युग की संज्ञा दी जाती है और मेदिनी राय को न्यासी राजा की संज्ञा भी मिला है। न्यासी राजा किसको? मेदिनी राय को मिला है।
और मेदिनी राय का शासनकाल कितने वर्षों तक रहा था? सोलह वर्ष तक उनका शासनकाल रहा था। मेदिनी राय ने नागवंशी राजधानी दोईसा पर आक्रमण किया था और वहां लूट मार किया था। तो नवरत्नगढ़ में लगे विशाल पत्थर के दरवाजे को पलामू लाया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सिंह वंश की पहली शाखा के संस्थापक कौन थे? तो सिंह वंश की पहली शाखा के संस्थापक कौन थे? तो सिंह वंश की पहली शाखा के संस्थापक जो है कांसीराम सिंह थे। कांसीराम सिंह जो थे सिंह वंश की पहली शाखा के संस्थापक थे। तो सिंह वंश की पहली शाखा में कितने राजाओं ने शासन किया था? तो कितने राजाओं ने शासन किया था सिंह वंश की पहली शाखा में? लगभग तेरह राज तेरह राजाओं ने शासन किया था। और अगर पूछा जाए सिंह वंश की पहली शाखा की स्थापना कब हुई थी, तो इसकी स्थापना जो है आठवीं सदी में हुई थी। कब? आठवीं सदी में। यह भी महत्वपूर्ण सवाल है। और सिंह वंश जो है कौन थे? ये वे राठौर राजपूत थे। तो राठौर राजपूत जो पश्चिम भारत से आए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंह वंश की पहली शाखा का शासन कब तक जारी रहा? तो सिंह वंश की पहली शाखा का शासन जो रहा आठवीं सदी से लेके तेरहवीं सदी तक जारी रहा था। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। और सिंह वंश जो थे शुरू में नागवंश के प्रभाव क्षेत्र में आते थे, लेकिन बाद में वे स्वतंत्र शासक बन गए थे। अगला है, सिंह वंश की दूसरी शाखा की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? तो सिंह वंश की दूसरी शाखा की स्थापना जो है दर्प नारायण सिंह के द्वारा किया गया था। दर्प नारायण सिंह के द्वारा कब? बारह सौ पांच ईस्वी में। तो सिंह वंश की दूसरी शाखा दर्प नारायण सिंह के द्वारा बारह सौ पांच में किया गया था। सिंह वंश की दूसरी शाखा के दूसरे शासक कौन थे? तो दूसरी शाखा के दूसरे शासक कौन थे? तो दूसरे शासक जो थे युधिष्ठिर। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। युधिष्ठिर ने किस वर्ष सिंह वंश का शासन अपने हाथ में लिया था? तो युधिष्ठिर ने सिंह वंश का शासन अपने हाथ में कब लिया था? पंद्रह सौ बारह सौ बासठ में। बारह सौ बासठ में। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सत्रह सौ चालीस में बिहार के किस मुगल सूबेदार ने चेरो राजा जय कृष्ण राय पर पांच हजार रुपये वार्षिक मालगुजारी कर निर्धारित किया था? तो किस शासक ने, <clears throat> कौन सा सूबेदार था उसमें? जैनुलुद्दीन जैनुद्दीन खां। चेरो राजाओं पर मुगलों की ओर से अंतिम आक्रमण करने वाले व्यक्ति कौन थे? तो चेरो राजाओं पर मुगलों की ओर से अंतिम आक्रमण करने वाले व्यक्ति जो थे हिदायत खां थे। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। इनमें से कौन एक सिंह वंश की ग्रंथ है? तो सिंह वंश की एक ग्रंथ कौन सा है?
तो सिंह वंश के ग्रंथ जो है वंश प्रभा लेखन, और वंश प्रभा लेखन के अनुसार सिंह वंश ने ने बावन पीढ़ी तक राज किया था। कितना? बावन पीढ़ी तक। और यह किसके अनुसार कहा गया है? इतिहासकार अमेली सिंह। इतिहासकार अमेली सिंह के अनुसार वंश प्रभा लेखन के अनुसार बावन पीढ़ी तक सिंह वंश ने शासन किया था। अगला है, सिंह वंश की पहली शाखा की स्थापना कब हुई थी? तो पहली शाखा की स्थापना जो है आठवीं सदी में प्रारंभ हुई थी। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, युधिष्ठिर के बाद सिंह वंश का शासक कौन बना? तो युधिष्ठिर के बाद सिंह वंश का शासक जो है कांसीराम सिंह बना। तो कांसीराम सिंह बना और कांसीराम सिंह ने अपनी राजधानी कहाँ बनाया था? पोरहाट। अगला है, कांसीराम सिंह किसके समकालीन था? तो कांसीराम सिंह जो था बहादुर शाह प्रथम के समकालीन था। किसके समकालीन? बहादुर शाह प्रथम। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कांसीराम सिंह ने अपनी राजधानी किस स्थान पर बनाई थी? तो कांसीराम सिंह ने अपनी राजधानी जो है कहाँ बनाया था? पोरहाट में। ऑप्शन ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानवंश के राजाओं के अत्याचार के कारण निम्न में से कौन सा आंदोलन दसवीं सदी में उभरा था? तो मान मानवंश के राजाओं के अत्याचार के कारण कौन सा आंदोलन दसवीं सदी में उतरा उदय हुआ था? कौन सा आंदोलन का? भूमि स्वराज आंदोलन। ऑप्शन बी सही है। निम्न में से किस जनजाति ने मानवंश के राजाओं के अत्याचार के कारण मानभूम को छोड़कर पंचेत पर अपना आश्रय बना लिया था? तो मानभूम को छोड़कर अपना आश्रय बनाने वाले जाति कौन थे? सबर जाति। ऑप्शन सी सही है। रामगढ़ राज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो रामगढ़ राज की स्थापना जो है बागदेव सिंह के द्वारा किया गया था। कब? तेरह सौ अड़सठ में। कब? तेरह सौ अड़सठ में रामगढ़ राज की स्थापना बागदेव सिंह के द्वारा किया गया था। और इसकी राजधानी कहाँ थी? इसकी राजधानी जो थी, बागदेव सिंह ने रामगढ़ राज की राजधानी जो है सिसिया को बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंह वंश की कुलदेवी कौन थी? सिंह वंश की कुलदेवी जो थी पोरी देवी। ऑप्शन बी सही है। तो सिंह वंश की किस राजा ने सिंह वंश की कुल देवी पोरी देवी की प्राण प्रतिष्ठा प्रतिष्ठा की थी? तो पोरी देवी की प्राण प्रतिष्ठा सिंह वंश की कौन सी राजा ने किया था? अच्युत सिंह। अच्युत सिंह ने किया था। अच्युत सिंह ने। Option C. सिंह वंश के किस राजा को बनारस की तीर्थ यात्रा से लौटने के क्रम में एक मुसलमान द्वारा पकड़ लिया गया था तथा बाद में अपने बत्तीस अनुयायियों के साथ छोड़ दिया गया था? तो सिंह वंश के कौन सा शासक मुस्लिम आक्रमण मुस्लिम आक्रमणकारियों के चंगुल में फंस गया था अपने बत्तीस अन्य अनुयायियों के साथ? तो कौन फंसे फंसे थे?
एक नंबर हो जाएगा इसका सही ऑप्शन एक, अर्जुन सिंह प्रथम। और इसको कहाँ ले जाया गया था? बना तो बनारस की तीर्थ यात्रा से लौटने के क्रम में एक मुसलमान अर्जुन ने अर्जुन सिंह को पकड़कर किस स्थान पर ले गया था? तो अर्जुन सिंह को पकड़ के कहाँ ले गया था? कटक ले गया था, कटक उड़ीसा में जो है, ऑप्शन बी सही है। अर्जुन सिंह प्रथम के बाद सिंह वंश का शासक कौन बना? तो अर्जुन सिंह प्रथम के बाद सिंह वंश का शासक कौन बना था? <clears throat> अनंत सिंह प्रथम। अनंत सिंह प्रथम और जगन्नाथ सिंह द्वितीय के समय ही भूइया जनजाति ने विद्रोह किया था। और वे वे सिंह वंश के तेरहवें राजा थे और उनके उत्पीड़न से परेशान होकर भूइया जनजाति ने विद्रोह किया था जगन्नाथ सिंह द्वितीय के समय। अगला है, जगन्नाथ सिंह द्वितीय सिंह वंश का कौन सा शासक था? तो जगन्नाथ सिंह द्वितीय जो है सिंह वंश के तेरहवें शासक है, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला है, निम्न में से सिंह वंश के किस शासक के उत्पीड़न से तंग आकर भूइया जनजाति ने विद्रोह कर दिया था? तो भूइया जनजाति ने जगन्नाथ सिंह द्वितीय के शासनकाल में विद्रोह किया था, उनके उत्पीड़न से तंग आकर, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। सिंह वंश के किस राजा ने विक्रम सिंह को बारह गांवों का एक जागीर दिया जिसे सिंहभूम पीर कहा गया? तो बारह गांवों का जागीर किसको मिला था, किसने दिया था? वह दिया था अर्जुन सिंह द्वितीय ने दिया था, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, विक्रम सिंह ने सिंहभूम पीर का विस्तार करने के बाद इसकी राजधानी कहाँ स्थापित किया? तो विक्रम सिंह जो थे अर्जुन सिंह के चाचा था, उन्होंने सिंहभूम पीर का विस्तार कर, करने के लिए राजधानी कहाँ बनाया था? अपने राज्य का विस्तार करने के बाद अपनी राजधानी को सरायकेला में बनाया था, ऑप्शन बी। तो विक्रम सिंह ने इनमें से किस क्षेत्र पर कब्जा करके अपनी सीमा का विस्तार किया था? तो कहाँ पे कब्जा किया था? कांडू पे, गंवरिया पे, बसकाय पे, यानी कि उपर्युक्त सभी। अर्जुन सिंह द्वितीय का उत्तराधिकारी कौन था? तो अर्जुन सिंह द्वितीय का उत्तराधिकारी जो था अमर सिंह थे, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। जगन्नाथ सिंह चतुर्थ के शासनकाल में पोरहाट क्षेत्र में निम्न में से किस जनजाति के लोगों ने उपद्रव किया था? तो जगन्नाथ सिंह चतुर्थ के शासनकाल में कौन से जनजाति ने पोरहाट में उपद्रव किया था? हो और कोल जाति ने, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हो आदिवासियों के उपद्रव को नियंत्रित करने हेतु जगन्नाथ सिंह चतुर्थ ने निम्न में से कहाँ के राजा से मदद मांगी थी? जब पोरहाट में हो जनजातियों का विद्रोह हुआ तो जगन्नाथ सिंह चतुर्थ ने किस राजा से मदद मांगा था? छोटा नागपुर खास के नागवंशी राजा। और नागवंशी राजा कौन थे? द्रपनाथ सिंह।
द्रपनाथ सिंह, वही सवाल था। अगला, हो आदिवासियों के उपद्रव को नियंत्रित करने हेतु जगन्नाथ सिंह चतुर्थ ने किस नागवंशी राजा से मदद मांगी थी? जगन द्रपनाथ सिंह, ऑप्शन ए सही है। अगला है, सिंहभूम क्षेत्र में अंग्रेजों का पहली बार प्रवेश कब हुआ था? तो सिंहभूम क्षेत्र में अंग्रेजों का पहली बार प्रवेश जो है सत्रह सौ सड़सठ में हुआ था। कब? सत्रह सौ सड़सठ में। ऑप्शन बी सही हो जाएगा इसका। अगला सवाल देखते हैं, सिंहभूम क्षेत्र में सिंहभूम क्षेत्र में अंग्रेजों के प्रवेश हुआ तो अंग्रेजों द्वारा एक युद्ध जगन्नाथ सिंह चतुर्थ को पराजित करने के बाद, ये नहीं है। अंग्रेजों द्वारा लगान वसूलने हेतु इस क्षेत्र में अपने अधिकारी को भेजने के बाद, ये नहीं है। जगन्नाथ सिंह चतुर्थ द्वारा हो को लड़ाकाओं को पराजित करने हेतु अंग्रेजों से मदद मांगने के बाद, ये सही है। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला है, इनमें से किसने मानभूम के मानवंश के बारे में जानकारी प्राप्त होती है? तो मानभूम के मानवंश के बारे में जानकारी किससे प्राप्त होती है? आठवीं सदी का दूधपानी अभिलेख शिलालेख और चौदहवीं सदी का गोविंदपुर शिलालेख। तो आठवीं सदी का दूधपानी शिलालेख और चौदहवीं सदी का गोविंदपुर शिलालेख से मानवंश के बारे मानभूम के मानवंश के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। और मानवंश का जो मानभूम का मानवंश था, शासक थे उनको अत्याचारी शासक माना गया है। अगला है, चौदहवीं सदी का गोविंदपुर शिलालेख का निर्माण किसने किया था? तो चौदहवीं सदी का गोविंदपुर शिलालेख का निर्माण जो है कवि गंगाधर द्वारा किया गया था। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। और मानभूम कहाँ पे है? ये अभी वर्तमान में मान सकते हैं धनबाद और हजारीबाग क्षेत्र के जो है मानभूम राज्य के अंतर्गत आता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, रामगढ़ राज की स्थापना से पूर्व बागदेव सिंह निम्न में से किस वंश के दरबार में थे? तो रामगढ़ राज की स्थापना से पूर्व वे नागवंश के दरबार में थे। तो नागवंश वे बागदेव सिंह के साथ उनके भाई कौन थे? सिंहदेव सिंह। ये भी माइंड में रखिए। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। रामगढ़ राज की स्थापना से पूर्व बागदेव सिंह इनमें से किस क्षेत्र के स्थानीय राजा को पराजित कर उसके क्षेत्र पर अधिकार कर लिया था? तो बागदेव सिंह ने अपने भाई सिंहदेव सिंह के साथ मिलकर करणपुरा के राजा को हराया और वहां के राजा बन बैठे। उसके बाद अगला है, इनमें से किस राजा के शासनकाल में रामगढ़ राज का सर्वाधिक उत्कर्ष हुआ? तो रामगढ़ राज का सर्वाधिक उत्कर्ष किसके शासनकाल में हुआ था? दलेल सिंह। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। और दलेल सिंह ने अपनी राजधानी कहाँ बनाया था? उन्होंने अपनी राजधानी जो है रामगढ़ बनाया था। कब? सोलह सौ सत्तर ईस्वी में। अगला है, दलेल सिंह ने रामगढ़ राज पर शासन किया। तो दलेल सिंह ने रामगढ़ राज पर शासन कब से कब तक किया था?
सोलह सौ सड़सठ से लेकर सत्रह सौ चौबीस तक। ऑप्शन ये सही हो जाएगा। अगला है, छोटा नागपुर पर शासन करने वाले नागवंशी शासकों में कौन शामिल नहीं था? तो कौन सा नागवंशी शासक नहीं है जिन्होंने छोटा नागपुर पर शासन किया था? प्रताप कर्ण है, विराट कर्ण है, छत्र कर्ण है, लेकिन विक्रम कर्ण नहीं है। ऑप्शन के अनुसार ऑप्शन डी सही हो जाएगा जो नहीं है। पलामू में सबसे पहले किस क्षेत्रीय राजवंश ने शासन स्थापित किया था? तो पलामू में सबसे पहले रक्सेल राजाओं ने शासन स्थापित किया था। रक्सेल स्वयं को क्या मानते थे? तो रक्सेल जो है स्वयं को क्या मानते थे? वे स्वयं को राजपूत मानते थे। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। रक्सेलों का मूलतः किस क्षेत्र से पलामू में आगमन हुआ था? तो रक्सेलों का मूलतः राजपूताना क्षेत्र से पलामू में आगमन हुआ था। ऑप्शन सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दलेल सिंह ने छह राज की किस राजा की हत्या करके उनके विभिन्न क्षेत्रों पर अधिकार कर लिया था? तो दलेल सिंह ने छह राज के किस राजा की हत्या करके उसके विभिन्न क्षेत्र पर अधिकार किया था? मगर सिंह। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। दलेल सिंह ने किस वर्ष छह राज के राजा मगर सिंह की हत्या की थी? किस वर्ष किया था? तो वह थे सत्रह सौ अठारह। अगला है, दलेल सिंह के बाद रामगढ़ राज का शासक बना। तो दलेल सिंह के बाद रामगढ़ का शासक जो बना था तेज सिंह बना था। ऑप्शन ए सही हो। दलेल सिंह के बाद रामगढ़ का शासक जो है कौन बने थे? तेज सिंह नहीं थे, विष्णु सिंह थे। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला है, भास्कर राय के नेतृत्व में मराठों ने रामगढ़ के राजा विष्णु सिंह पर कब आक्रमण किया था? तो विष्णु सिंह पर मारखट मराठा द्वारा आक्रमण कब किया गया था? सत्रह सौ सैंतालीस में। अगला है, बंगाल के नवाब अलीवर्दी खान ने सत्रह सौ चालीस ईस्वी में किसे रामगढ़ राज से कर वसूलने के लिए भेजा था? तो सत्रह सौ चालीस में रामगढ़ राज से कर वसूलने के लिए किसको भेजा था? हिदायत अली खान को। ऑप्शन बी सही है। बंगाल के सूबेदार हिदायत अली खान ने रामगढ़ राज पर कितने रुपये वार्षिक मालगुजारी तय की थी? तो बंगाल के सूबेदार हिदायत खान ने रामगढ़ राज पर बारह हजार रुपये वार्षिक मालगुजारी तय किया था। ऑप्शन सी सही है। नेक्स्ट, सत्रह सौ इक्यावन बावन में नरहत समया के समय नरहत समया के किस जमींदार ने विष्णु सिंह पर आक्रमण करके उससे समझौते करने पर विवश किया था? तो समझौता विष्णु सिंह को समझौता पर विवश किसने किया था? कामगार खां। ऑप्शन सी सही है। बंगाल के किस शासक ने सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी में रामगढ़ के राजा विष्णु सिंह को पराजित करने हेतु सेना भेजी? तो सत्रह सौ तिरसठ में विष्णु सिंह को पराजित करने हेतु बंगाल के किस शासक ने सेना भेजा था?
मीर कासिम, ऑप्शन डी सही है। सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी में मीर कासिम ने निम्न में से किसके नेतृत्व में रामगढ़ राज पर आक्रमण करने हेतु सेना भेजा था? नेतृत्व किसने किया था? मरकत खां, असदुल्ला खां, दोनों थे। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। विष्णु सिंह के बाद रामगढ़ का राजा कौन बना था? तो विष्णु सिंह के बाद रामगढ़ का राजा जो है कौन बने थे? तेज सिंह। और कब बने थे? सत्रह सौ बहत्तर में। इनमें से किस अधिनियम के द्वारा रामगढ़ राज का अस्तित्व को समाप्त किया गया? तो रामगढ़ राज को समाप्त किस अधिनियम के द्वारा किया गया? बिहार राज्य भूमि सुधार अधिनियम उन्नीस सौ पचपन, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचपन। अगला है, बिहार राज्य भूमि सुधार अधिनियम की किस धारा के तहत रामगढ़ राज को समाप्त किया गया? धारा तीन है, ऑप्शन सी सही है। उन्नीस सौ पचपन के किस तिथि को रामगढ़ राज का अस्तित्व को समाप्त किया गया? छब्बीस जनवरी। नेक्स्ट क्वेश्चन, खड़गड़िया राज की स्थापना किसने किया था? तो खड़गड़िया राज की स्थापना जो है किसने किया था? हंसराज देव ने। और स्थापना का वर्ष कब माना जाता है? पंद्रहवीं सदी में। और हंसराज देव जो था एक दक्षिण भारतीय था। अगला है, हंसराज देव ने इनमें से किस जाति के शासक को पराजित करके हजारी पर बाग पर अपना प्रभुत्व स्थापित किया था? तो किसने किस किस जाति को हराया था? बंदावत जाति को। और हजारीबाग के लगभग नब्बे किलोमीटर क्षेत्र पर अपना प्रभुत्व स्थापित किया था। अगला है, खड़गडीहा राज का विस्तार इनमें से किस वर्तमान क्षेत्र तक था? तो खड़गडीहा राज का विस्तार मुख्य रूप से गिरिडीह क्षेत्र तक था। गिरिडीह और हजारीबाग मिला हुआ था कुछ क्षेत्र, ऑप्शन डी सही है। और खड़ग और जो खड़गडीहा राज के राजा थे, थे उनका संबंध, वैवाहिक संबंध कहाँ हुआ था? उत्तर बिहार के ब्राह्मण परिवारों में इनका ब्राह्मण जमींदार परिवारों में वैवाहिक संबंध स्थापित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, खड़गडीहा राज के संस्थापक हंसराज देव मूलतः किस क्षेत्र के निवासी थे? वे मूलतः जो थे दक्षिण भारत के निवासी थे, ऑप्शन डी सही है। हंसराज देव ने उत्तर भारत के किस वर्ण के साथ वैवाहिक संबंध स्थापित किया था? उनका वैवाहिक संबंध जो था ब्राह्मण जमींदारों के साथ था, ऑप्शन ए सही है। ढालभूम के किस वंश के संबंध में इनमें से कौन सा कथन सही है? तो ढालभूम के ढाल वंश के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? यहाँ चार कथन दिया गया है। तो इस राज का विस्तार सिंहभूम क्षेत्र में था। इस वंश का शासन काल में नर बलि की प्रथा थी, बिल्कुल था, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। और ढालभूम का ढाल वंश जो है ये धोबी राजा के द्वारा स्थापित किया गया था। किसके जाति से वे धोबी थे।
अगर माना जाता है कि जो संस्थापक के पिता जो थे धोबी थे और माता ब्राह्मण कन्या की संतान, और माता कौन थे? ब्राह्मण कन्या। अगला है, मानभूम का सर्वाधिक शक्तिशाली राज कौन था? तो मानभूम का सर्वाधिक शक्तिशाली राज कौन था? तो पंचेत जो है मानभूम का सर्वाधिक शक्तिशाली राज्य है। इनमें से किस राज्य का राजचिन्ह कपिला गाय की पूंछ है? तो कपिला गाय की पूंछ कौन से ना राज्य का राजचिन्ह है? तो पंचेत राज। अगला है, निम्न में से किस राज्य के राजाओं को गोमुखी राजा कहा जाता है? तो गोमुखी राजा किस राज्य के राजाओं को कहा जाता है? पंचेत राज के राजाओं को गोमुखी राजा कहा जाता है। अगर बात किया जाए मानभूम राज के संस्थापक कौन थे? तो थोड़े पंचेत पंचेत राज के संस्थापक कौन थे? तो पंचेत राज के संस्थापक, इसकी राज की स्थापना जो है काशीपुर नरेश के पुत्र ने किया था। और वह पुत्र कब पैदा हुए थे? तीर्थ यात्रा में पैदा हुए थे। तो ये थे झारखंड के क्षेत्रीय राजवंशों से बनने वाले कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। अगले के वीडियो में कुछ अन्य महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ देखेंगे। तब तक।